नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा जबरदस्त नुस्खा लेकर आया हूं जिसका प्रयोग करके आप शरीर के हर रोग से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस नुस्खे को अपनाते हैं तो आपको एडी से चोटी तक शरीर का कोई भी रोग नहीं होगा और अगर रोग है तो वो खत्म हो जाएगा। आपको मधुमेह, हार्ट से जुड़ी बीमारियां, Kidney से जुड़ी बीमारियां, लीवर से जुड़ी बीमारियां, मोटापा, पेट से जुड़ी बीमारियां, कब्ज आदि, एसिडिटी, ये सब आपको छू भी नहीं पाएंगी अगर आप इस नुस्खे का हर रोज प्रयोग करते हैं। दोस्तों, और इस नुस्खे को बनाना भी बिल्कुल आसान है, आप अपने घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं इसके बारे में। methi dana. दोस्तों, methi dana से होने वाले फायदों के बारे में सब लोग जानते हैं, लेकिन कोई इसको खाने का सही तरीका नहीं जानता जिससे कि उसको पूरा फायदा मिले। इसलिए मैं आपको कहूंगा कि आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों, मेथी दाने को हम दाल, कड़ी, सब्जी आदि के तड़के में स्वाद और महक बढ़ाने के लिए काम में लेते हैं, लेकिन हम यह नहीं जानते कि methi dana सिर्फ स्वाद और महक ही नहीं बढ़ाता, बल्कि यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। भारतीय किचन में कुछ खाद्य पदार्थ या मसाले ऐसे हैं जिनकी खुशबू या स्वाद लोगों के जहन में हमेशा ही ताजा रहती है। ये मसाले ऐसे होते हैं जिसके बिना किसी भी व्यंजन की कल्पना नहीं की जा सकती। मेथी उन्हीं मसालों में से एक है। मेथी अपनी महक के साथ साथ अपने गुणों के लिए भी जानी जाती है। यह दिखने में छोटी है, लेकिन जब इसका इस्तेमाल किया जाता है तो इसकी चर्चा घर के अलावा आस पड़ोस में भी होने लगती है। यानी कि आप अपने घर में इस्तेमाल करेंगे और दूसरे पड़ोसी भी जान जाएंगे कि इन्होंने मेथी का प्रयोग किया है। इतना जबरदस्त है मेथी का प्रयोग। दोस्तों, methi dana मधुमेह से लेकर जोड़ों के दर्द, Kidney जमा रखने, मोटापे, इनमें किसी वरदान से कम नहीं है। इसलिए यही कारण है कि पुराने समय में लोग इसके लड्डू बनाकर खाते थे। अब जानते हैं कि इसका प्रयोग आपको करना कैसे है जिससे कि आपको सबसे अधिक फायदा मिले। आपको क्या करना है दोस्तों, या तो आप एक चम्मच या फिर जितनी आपकी उम्र है उतने दाने लीजिए। यानी कि अगर आपकी उम्र 30 साल है तो आप 30 दाने लेकर रात को एक गिलास पानी में भिगो दें और सुबह उस पानी को पी लें खाली पेट, और उस पानी के साथ हो सके तो आप दालचीनी का आधा चम्मच भी ले लीजिए, उससे आपको इसका फायदा और भी अधिक बढ़ जाएगा। और जो आपने दाने भिगोए थे उनको भी आप खा लीजिए। एक तरीका तो इसके खाने का ये है। दूसरा तरीका है कि आप इसका पाउडर बनाकर उस पाउडर की फाकी लें एक गिलास पानी के साथ। और तीसरा है कि आप जितनी उम्र आपकी है उतने दाने लेकर उसकी फाकी एक गिलास पानी के साथ लें और यानी कि उसको निगल जाए। अब इन तीन तरीकों में से किसी भी तरीके से मेथी दाने का प्रयोग कर सकते हैं, आपको बहुत अधिक फायदे देखने को मिलेंगे। तो आइए अब जानते हैं किन किन बीमारियों में रामबाण है methi dana. Diabetes पर कंट्रोल। मेथी दाने को खाने से Diabetes को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। इसको खाने से पेशाब में Sugar की मात्रा कम हो जाती है। इसमें मौजूद प्राकृतिक फाइबर के कारण तथा इंसुलिन पर मेथी दाने के उपयोग से पड़ने वाले प्रभाव से Diabetes में यह बहुत अधिक फायदेमंद है। कोलेस्ट्रॉल। methi dana खाने से कोलेस्ट्रॉल पर कंट्रोल रहता है।
मेथी में मौजूद फाइबर के साथ कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करने में मदद करते हैं। इसके नियमित रूप से प्रयोग करने से रक्त में क्लोट बनने की संभावना बहुत अधिक कम हो जाती है और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में ये एक रामबाण औषधि की तरह काम करता है। पाचन तंत्र, मेथी दाने को खाने से पाचन तंत्र दुरुस्त रहता है। इससे पेट और आंत की जलन और सूजन आदि में बहुत अधिक आराम मिलता है। इसके नियमित रूप से अगर आप इसको सेवन करते हैं तो पेट और आंतों के अल्सर में भी आपको आराम मिलता है। इसमें पाए जाने वाले घुलनशील फाइबर से कब्ज को मिटाने में यह बहुत अधिक सहायक है। आंतों के कैंसर से बचाव, मेथी में ऐसा तत्व पाया जाता है जो आंतों के कैंसर से बचाव करने में सक्षम है। अगर इसका नियमित रूप से सेवन किया जाए तो आंतों में कैंसर की समस्या कभी भी नहीं होगी। मोटापे को कम करता है मेथी दाना। आयुर्वेदिक और औषधीय गुणों से भरपूर मेथी में फाइबर होता है जो न केवल हमारे कब्ज की समस्या को दूर करता है बल्कि इसके दानों को चबाने से एक्स्ट्रा कैलोरी भी बर्न होती है। इसके अलावा अपने वजन को कम करने के लिए सुबह सुबह दो गिलास मेथी का पानी पिएं। इसके लिए आपको मेथी को पानी में रात भर भिगो कर रखना है और सुबह छानकर उस पानी को पीना है और उस मेथी को भी खा लेना है। Kidney रोग में बदलती खान पान की आदतों और दौड़ भाग की जिंदगी, प्रदूषित पानी और प्रदूषण की वजह से Kidney की बीमारियां बहुत अधिक बढ़ रही हैं। ऐसे में आपको मेथी दानों को प्रयोग में जरूर लाना चाहिए। यह Kidney को स्वस्थ रखने के लिए एक गुणकारी खाद्य पदार्थ है। यह Kidney की पथरी में भी एक औषधि की तरह काम करता है। जोड़ों का दर्द, मेथी दाने को बारीक पीस लें। एक चम्मच मेथी दाना चूर्ण प्रातः ताजे जल के साथ लें। इससे घुटनों में दर्द की समस्या में आराम मिलता है। चेहरे को सुंदर बनाए मेथी दाना। अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए आप बहुत तरह की चीजें करते होंगे, लेकिन आप एक बार मेथी दानों का भी प्रयोग कीजिए। इसका फायदा यह है कि यह आपके शरीर से फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालती है, जिससे झुर्रियां, फाइन लाइंस, काले घेरे और इन्फेक्शन जैसे गंभीर फेशियल प्रॉब्लम से आपको निजात मिलती है। मेथी दाने का एक और फायदा यह भी है कि इससे सिर्फ चेहरे पर ग्लो ही नहीं आता, बल्कि चेहरे से काले घेरे और सन डैमेज स्किन भी निकल जाती है। बुखार में भी आराम दिलाता है मेथी दाना। मेथी से बुखार को भी दूर किया जा सकता है, इसलिए मेथी के दानों को एक छोटे चम्मच नींबू के रस और शहद के साथ आपको खाना होगा। पाचन संबंधी समस्या, पाचन संबंधी समस्या को दूर करने में मेथी के दाने रामबाण की तरह काम करते हैं। इससे पेट दर्द तो दूर होता ही है, साथ में पेट में जलन भी नहीं होती और आपकी पाचन शक्ति भी बढ़ती है। तो दोस्तों, आप भी मेथी दानों का प्रयोग करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और सभी तरह की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज से ही शुरू कर दीजिए मेथी का प्रयोग, ताकि आपको जीवन भर कभी भी किसी भी बीमारी का सामना न करना पड़े। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।